हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है तो आइए लिखना शुरू करते हैं। तो पहले हम व्यंजन की लाइन लिखेंगे, त, थ, ध ध, न, और इसके ऊपर मात्रा का प्रयोग करेंगे ऊ की ऊ की मात्रा, ठीक है? आओ लिखना शुरू करें। तो हम लिख रहे हैं त। सीधी लाइन लेंगे बेटा हम, सीधी लाइन लेंगे, आधे से थोड़ा सा ऊपर से शुरू करेंगे, लाइन गई, हल्का से इसको गोलाई देने के बाद इसको हमने नीचे किया। तो हमने क्या लिखा बेटा? त। त। ये गोलाई करके हमने पीछे मात्रा ले जाएंगे तो ये कौन सी मात्रा है बेटा? ऊ की, बड़े ऊ की मात्रा, ऊ, ठीक है। तो हमने क्या लिखा? तू। अब देखो थ कैसे बनाएंगे, बीच में से गोलाई ली, धीरे से नीचे आई, उल्टा सी बना दिया, सीधी लाइन ली बेटा। सीधी लाइन लेने के बाद ये जो पीछे वाली लाइन है इसके ऊपर गोलाई की हमने पीछे की तरफ मात्रा कर दी। थू। हाँ जी, ध्यान से देखो बेटा, आप बोलिए मैम ने कौन सी मात्रा लिखी है? वेरी गुड, ऊ की। तो क्या लिखा शब्द मैम ने बेटा? धू। धू। ये ध बनाएंगे बेटा, बीच में से गोलाई करेंगे, नीचे जाएंगे इसको, तो गोलाई करके मात्रा पीछे, धू। नु। तो मात्रा लिखी हमने, क्या लिखा हमने? तू, थू, धू, धू, नु। अब आपने ये दो लाइनें छोड़ के आपने लिखना है, इसकी दोहराई करनी है, बोलकर लिखना है, मात्रा की आवाज़ पहचाननी है कि ऊ की मात्रा हमारे लिखनी है तो हमारी मात्रा पीछे की ओर आएगी। आगे हम शब्द लिखते हैं बेटा मात्रा ऊ की। जो हम शब्द बना रहे हैं इसमें कौन से शब्द प्रयोग करेंगे जिसके अंदर ऊ की मात्रा हो। तो हम लिख रहे हैं बेटा दूध। दूध, द बनाएंगे बेटा हम, पहले छोटी लाइन लेंगे, गोलाई करेंगे लाइन तक, पीछे मात्रा जाएगी ध, गोलाई करेंगे। तो हमने क्या लिखा बेटा? दूध। हाँ जी। फ, फ, पीछे से कबूतर जैसे गोल करेंगे बेटा, ऊ की मात्रा ल। बोलिए मैम ने क्या लिखा बेटा, आप बताइए। बोलिए बोलिए, शाबाश। फूल फूल। हाँ जी। च च च को हमने ये मात्रा लगाई ऊ की तो क्या बना? चू चू। अगर हम ये छोटी लाइन लेंगे, वापस जाएँगे धीरे धीरे, आ की मात्रा। तो हमने लिखा चूहा। अब आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के आपने इसकी दोहराई करनी है, बोल बोल के लिखना है। आगे हम लेते हैं बेटा तीन अक्षरों के शब्द। सूरज सूरज। हाँ जी, सा बनाएँगे। अब मुझे बताओ, ऊ की मात्रा की शब्द के साथ आ रही है? स के साथ। सूरज, ज, सूरज। हाँ जी, पूनम, पू, नम पू नम। एक शब्द हम और ले लेते हैं बेटा, क्या ले हम? हाँ जी, चूरन चूरन, च च, चू, रन, र, ण अण। हाँ जी, चू, रण, चूरन। तो आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के इसकी दोहराई करनी है। आगे हम शब्द लिखते हैं बेटा चार अक्षरों का शब्द। तो हमने मात्रा लेनी है बड़े ऊ की। तो हमने शब्द लिख रहे हैं खरबूजा खरबूजा। ख, सीधी लाइन आएगी बेटा। ख, र, भू भू, ऊ की मात्रा बेटा ऊ की आ रही है बड़ी मात्रा। जा। तो हमने क्या लिखा? खरबूजा। अब आपने बेटा यहाँ पे इसकी दोहराई करनी, खरबूजा लिखना है, बोल बोल के लिखना है बेटा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।